नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Sewa Research Foundation में आपका स्वागत है। आज हमारा टॉपिक है, क्या Homeopathy में ENT संभावना है? क्या हम ENT आँख, नाक, कान, गला, मुंह, throat, इससे रिलेटेड treatment अक्यूट में ले सकते हैं, इसका treatment हम कर सकते हैं, और या क्रॉनिक भी हो तो क्या हम उसको ले सकते हैं? मेरे साथ आप बने रहिए, पूरी वीडियो को एंड तक देखिए। हम कोशिश करेंगे कि क्या Homeopathy में इसकी कितनी संभावना है और कितना परसेंट के केसेस को हम लोग इसको निकाल सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, इसमें बहुत सारे संभावना बनी है। और पैथी से अगर इन केस आपको आँखों में कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है, अभी हाल फिलहाल में eye flu बहुत ज़्यादा चल रहा था, हमने बहुत सारे केसेस को देखा eye flu का। इसमें है क्या कि आपको हमने जितने भी केसेस आए ENT के, आपको जितने भी केसेस आए, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड से आता है, एलोपैथी, Homeopathy, कोई भी बैकग्राउंड मेडिसिन खा के आता है, अक्यूट केस है, आपको नक्स भूमिका का स्टार्ट करना है। अगर माइनर है, बच्चा है, तो आप उसको टू हंड्रेड वन एम तक दें, और अगर एजेड है तो टेन एम सी एम तक आप लगा सकते हैं, अगर इन केस आपको मेडिसिन में पकड़ है तो। उसके बाद आप उस नोसोड पे जाएंगे। नोसोड में आप क्या यूज कर सकते हैं, सबसे बड़ी है ट्यूबर, थोड़ा सा वायलेट होता है ट्यूबर, उसके बाद बेसिलिनम है, मेडोरिनम है, कार्सिनोसिन है, ये सारे नोसोड हैं, इनमें से आपको सेलेक्ट करना है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो ट्यूबर और मेडोरिनम, कार्सिनोसिन के अलावा बेसिलिनम सबसे बेस्ट है। अगर बैक्टीरियल है, वायरल है तो आप ट्यूबर और बेसिलिनम का यूज कर सकते हैं। उसके बाद आंखों में अगर इचिंग है, खुजली है, लालपन है, आर्निका, आर्निका है, जलसीमियम है, बोथोरोप है, ये मेडिसिन है। ENT का प्रॉब्लम है, गले में है, ब्राइटा कार्ब है, बेलाडोना है, एक, एक इकोनाइट है, एक्यूट केसेस को निकाल देगा आपका। उसके बाद बात रही throat का, कान का, तो कान में सबसे बड़ी ऑप्शन है काली म्यूर, पहले से दे, देते आ रहे हैं लोग, लेकिन, लेकिन आपको यहाँ पे कुछ माइजोमेटिक यूज करना पड़ेगा। यूज करने के बाद ही आप काली म्यूर दें या कोई भी आप मेडिसिन अगर आप प्रिस्क्राइब करते हैं, साइलेशिया भी आती है, नाइट्रिक एसिड है, आर्सेनिक है, बहुत सारी मेडिसिन है। और अगर मॉम्स आता है तो मॉम्स में आप दो तीन मेडिसिन का आप यूज करेंगे। जैसे आया पेशेंट, आप उसको नक्स दें, ट्यूबर भी दे सकते हैं। और एक नोशोड है पाराडिडुनम, अगर आप उसको देते हैं, उसके बाद आप फेरमफोस या फिर ब्रोनिया वगैरह देते हैं तो ये दो से दो से दो, दो से तीन दिन में निकाल देगी। तो ENT का भी बहुत बड़ा ऑप्शन है। आप भले treatment किए नहीं हो, अगर आप treatment करते हैं, आप अगर प्रैक्टिशनर हैं, स्टूडेंट हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं, चैनल से जुड़िए। मैं ए टू जेड होम्योपैथ के जो एक्यूट कंडीशन है कैसे निकाला जा सकता है, कैसे उसको हम लोग एक, एक सिस्टमेटिक, हमारे पास आते हैं बच्चे, आज भी दो चार बच्चे आए, हमने उसको अस्थमा का प्रॉब्लम दिया, हमने नक्स भूमिका टू हंड्रेड में दी, बेसिलिनम दी, मेडोरिनम दी, फिर उसके बाद हमने एंटीमटार्ट या फिर इपिकॉक जिसका वो सिम्टम उसको मिला हमने उसका, या स्टेनम मेट, उनमें से उसको हम एक्यूट से बाहर निकाल दिया, फिर वो बच्चा चले गए। तो इस तरह का आपको अगर चाहिए, आप अगर जानते हैं, आप अपना करियर अच्छा करना चाहते हैं, अपना प्रैक्टिस में कुछ करना चाहते हैं, तो आप जुड़िए मेरे चैनल से। हम आपको ए टू जेड जितनी भी Homeopathy से मेरे बेस्ट के हिसाब से जो भी है, हमने जो अब तक सात से आठ साल में अपना प्रैक्टिस में हमने पाया है, हम आपसे शेयर करेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि मैं आपको ऑथेंटिक वीडियो आपके पेश करूं, ताकि आप अपने करियर में बेहतर ऑप्शन चूज।